याद आता है कुछ आपका पहला परफॉर्मेंस कहा था, कैसा था, कितना बड़ा मंच था, कैसे वो संयोग क्या था कि आप स्टेज पर पहुंचे और वहां से शुरू हुआ आपका यह सफर जो अब यहां तक पहुंच चुका है, जहां लोग अब सितार और आप एक दूसरे के परियाय बन चुके हैं, पहला जो जिन्दगी में, आपको बता हूँ, कलकत्य में बहुत मशूर एक कॉंफरेंस होता तो उस जमाने में, 47-48 की बात करो, तांसेन संगित सम्मेलंग, उन्हें पहले बजाया मेंने, क्यूं बजाया, उहां पर मेजरी कंपिटिशन फरस्ट जायता मैं, तो मेरा पहला पब्लिक परफॉमस जो, और उसके बाद हम रेडियू में आडिशन दे के पास हो गया है, और बजाने लगे हम, रेडियू में हम देखिए हैं, चौसर सालों के बजा रहे हैं, ऐसे बहुत कम काला कार मिलेंगे अपको, हमर तो जिन्दी के कहानी हैं, हम बोल, अपने बने में ज्यादा बोलना, इसले ही नहीं चाहते हैं, बोल सकते हैं, देखिए, चाली सल उनिवस्टी पढ़ाया, साथ किताबे लिखी हैं, पचास बार विदेश गए हैं, और राग हमने आर्ट बनाया, और क्या क्या बताओं अबको, तो इसमें हमारे इनिवस्टी पढ़ाने के में देखिए, हमारे अंडर में 40 PhD स्कॉलर है, PhD स्कॉलर मिला है, अब सोचिए, एक जिन्दिगी है, कितना काम है, हमने 40 सल उनिवस्टी में लगाया, हमने डिपर्मेंट को बनाया हमने, तो इसले से, अब देखिए, कि हमारे जो बारे में कहा जा बहुत पसंद करते हैं मरे सितार, एक चीज जो मैंने मेरी सबक से उपर मा आगे दूँगा, हमने बाजाने के स्टाइल है, हमने कायम के लोग सुनकर बता देंगे, यह मैं बजा रहा हूं, यह बहुत बढ़ी बाते हैं जिन्दिगी में, मनलब हम सितार बजाते हैं, आप क बजा रहा हूं, अभी हाली में एक हमरा प्रगम होता है, हैबिटेट में, हमारे शाय नानी जी गुजर गया, उनकी याद में मैंने बजाय था, यह मुझे फोन करके कहा, हम सूर के गंगा में नहा किया है, आपके सितार को उन्होंने इतना में दर्जा दी, एक अच्छे कल कर, मतलब हमारे कहने का मतलब हमें हमेशा हमेरे गुरुजी के दोहा है, सुर है इश्वर, ले है ग्यान, तन ही पत है, रूप है ध्यान, इश्वर प्राप्ति करना हो, सुर के साधना करो, और सच्चा सवर भगवान होता है, आप कहीं पे देखेंगे, सच्चा सवर कहीं ल बाजाते हुए करीब सत्तर साल तो ही गया। मगर मैं आभी लगता है मुझे आभी तक मुझे सीखना है। काश मेरे गुरु जिन्दा होते मैं और सीख पाता है। क्योंकि मैं कहता हूँ यह जो समुंदर है। जगता पर समुंदर के किनारे में होते हैं, तक बहुत उसलकुद होता है पानी का। अब जितने गहरे में जाएंगे शांथ। तो संगीत में जब तक आप किनारे में रहेंगे तो आप उसलकुद करेंगे। जब को गहरे में चले जाएंगे शांथ। तो ये एक उपलब्धी है हमारे जिन्दिगी में। मैं समझता हूँ, मैं जब सिता लेके बैठता हूँ, हम कहते है श्वर मुझे उशक्ति दो तक हम कहीं फिसल ना जाए। अभी भी हम सोचते हैं। और ये बात इतनी सच्ची है कोई बिनाय नहीं है। दिखावानिये। हमें साथ किताबे लिखी है। क्या क्या बता है अपने बारे में। हमेरे दो तिन जो इस्टूडियो और डेडियो के तो टॉप क्लास के है। टॉप क्लासे बहुत बड़ा मना जाता थै। हमें अब रेडियू में हलागा चिठी नहीं आए एक इस से भी उपर एकलास बना नैशनल आर्टिस करके वो ग्रेड हमें दिया है अब कब तक हम जियेंगे इसको अब कब तक होगा I don't know मगर यह है कि हमें इतना खुशी है कि हमें माननेता मिली है पर्दमभुशन मिला यह व मुश्किल होता है कैसे कैसे रची जाती है आखिर एक नई राग यह कोई परिख्षा नहीं होता या कोई प्लैनिंग नहीं होता एक कल्पना अपको मन में जब आ जाती है then you develop हमें कभी यह नहीं सोचा आज राग बनाएंगे नहीं एक मैं मिसल देता हूँ कुछ राग के बएचे कहानी एक है जैसे हम नहीं पहली हमने बनाए था पिषिश्षवरी मेरे पिताजी बिषषव मेरो न場 रहाइ नाम था उन पर जैसे झांश को मैंने के नमीन बनाए था मैल था मेल मतर रहा होता है अ बहान है छोना मैल होता है उसका थाड कहते है तो हमारे करनाटिक मेल में एक राग है चारुकेशी अच्छा नौर्थ में हमने देखा किसी के पस कोई ऐसा संद नहीं है ऐसे डिर्मार करशी नहीं है यही चारुकेशी होगा कोई इद्धा से करता कोई इद्धा से करता कोई इद्धा से करता आपको चारुकेशी, मैं चार राग सुना दूँ, चार लोगों से चार शकल है, राग जब होंगे, तो शकल एक ही होने चाहिए, तो इसमें शकल की राग बहुत, हमरे रागों में क्या होता है, एक स्वार लगा है, गुरु जी बोलते थे, राग सामने आ जाए, हमारे घरान उसको इशकल दी हमने, आदो आपरी बनाई, और लोगों ने बहुत तारीफ करी, और मैं याद है, उने स्वार सातर की बात है, अउसाद आमिर खांचाभ हमारे घराय थे, हम दो उनाय थे, तुने बहुत तारीफ करी, तुने सोचा अच्छा किया, हम लोग सोचते हैं, इसलिए मुजिक में चलते रहना चाहिए, तो राग जो बनाया, जो अपकी सवाल की बात करो, एक एक पिछे कारन है, यह राग मेरे मन में आया, जब मेरी वाइफ मंजुष्री चोदरी की डेथ होगी, तुने मन में बजाते हैं, एक राग एक सूर आया, एक राग एक शु स्वार करते करते, मुझे लगे यह अच्छा जमेगा, बन गया, उनको उनको ने जो प्रभाती मंजरी नाम दिया, उनका नम मंजु था, तो मिसेस मुदातकर थी जब जिन्दा थी, प्रलेस को आप मंजरी कहिए, तो प्रभाती मंजरी, तो यह सब उपर से कुछ आते हैं, एसको बनी-बना कुछ ने होता है, भगवान की देन है, यह, हम ने कुछ ने करा, हमने मन में कुछ आया, मैं हमेशा कहता हूँ, जो लोग ऐसे करते न, आप अच्छा बजाब तारिफ करते, ऐसे-से करते, गलत है, हम कुछ ने कर रहे हैं, हमारा आत कौन चला रहे हैं, आपको सुन रहे थे पंडी जी अब कुछ महीनों पहले उस्ताद आशिक हली खान साब की याद में जो एक कामानी में उसमें और जब आपने दुरुद्ग उसमें अपना टेंपो बढ़ाना शुरू किया सतार पर तो मुझे ऐसा लगा या हम लोग को ऐसा लगा कहा जाए जो पांच मिट लगा अब मैं आया ना एक एकर की जीना चड़ा तो अंदर जाके मुझा दोया थख गया मैं अब एक कलाकर गुजर गजर गया उनको देखने कए एक कोई बीमार था अभी आज हमरा उस्ताद के लिए एक बिश्वर्तिक स्कूल है नोजड़ा में उह पर एक ट मैं समझता हूँ कि सच्चा संगीत करेए आप कोई हमको बताएगा हमारा अउमर है कोई नहीं बताइगगा इस च कोई नहीं बताएगा पिले में सब बाल का ले थे Music आपको It inspires you It gives you new leads of life आपको तो लाइफ चो मिलता है आपको मुझी से आपको लाइफ प्रट नहीं गायते वहां पर ऐसा ही लोग ने कहा आप तो अमरे साथ प्रतिक चोधरी मेंना बेटा वो बजाते है कभी कभी तो हमसे ज्यादा भागता है बजाता है मैं भी तैयारी में कर रहाता है तो के लिए आप कहा थे ऐसे तैयरी कैसे बजा रहे थे अजब जोश होता ना जोश में तो होश खूब बैठते हैं तो करते हैं पंडी जी मैंने पढ़ा है आपका एक अनोखा रिकॉर्ड है चौबिस घंटे में 24 सीडी रिकॉर्ड करने का अब क्या है वो कहानी कैसे बना वो रिकॉर्ड जरा बताएं उसके बारे में वह जब अमरीका गए तो अपर मारशी महें जोगी का मैंने बहुत कुछ कुछ काम कि तो उन्होंने कहा इस संगीत को अगर चौवीस घंटा बाताप्रण में चलते रहे तो आशांती बंध हो जाएंगी सारी दुनिया में वह भी आए इसका प्रमान भी है आप यह रेकॉर्ड चौवीस घंट का चौवीस राग होता है राग तो बहुत होता है तो बहुत होता है तो आपको घर में अगर चौवीस घंट राग चलते रहे जूर से नहीं धीरे से बैग्राउंड जिसको डिस्टरब ना करे में मेजिक है भी नहीं भी है ऐसा आप देखेंगे आपको काम करने में लगन बढ़ जाएगा पराय में लगन बढ़ जाएगा ब्रेन शार्फ ह अब जैसे संगरी सुनते हैं आपको फ्रिश लगता न वह घर में बैटकर चौवीज घंटाप सुनिए अपको फिरश लगेगा प्रतीक सितार बजाते हैं आपकी परंपरा को आगे ले जा रहे हैं कितना कितना सुकून देता है ये कितनी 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 सैटिस्पाइंग है बात की आपकी परंपरा आपके बेटे के द्वारा या उनके जरीय आगे बढ़ रही है तो बहुत अच्छा लगता है ना प्रतीक जाद जितने हमरे शाग्रिद है यह जो दोग है कलकते साय सिखने के लिए हैं अभी लड़की के पांचाली सब सिखती है जरदियों बजाते ह इस बढ़ारे और सट्रह पर्दे में आप देखी के बाद गौर कीज़ेगा सट्रह पर्दे में सितार हिंदुस्तर में कोई नहीं बजाता है आप कहेंगे आप वो सट्रह में क्यों है उनीस करते हमने पकड़ के रखा कि हम हमाई घर आने के जो प्रतिष्ठा जीस पर है हम हमारे नाम सेनिया कहते है सेनिया में मसित सेन वस ओर एजिनेटर आप मसित खनी बाज है और वो सट्रह पर्दे बजाते है हम क्यों हमको अनको शागर्यत हूं अर उनको गुरु मानता है तो हमें फॉलो करना चाहिए इसलिए प्रतिख बेटा है ऐसा नहीं कुछ लोगों मे क्या है अमाने प्रतिक छोड़ के पर्दि तो टॉप बास पंड़ी आपमसे बातचीत की हम आपके बहुत-बहुत आभारी है कि आपने हमारे लिए ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये रखें इसके लावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आ आगरूकता फैलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे